Hello friends, welcome back to my channel. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं HDFC limited के ऊपर। इससे पहले भी हम लोगों ने इस स्टॉक को देखा था, तो हम लोग जो है एक बार फिर से इस स्टॉक को देखने वाले हैं जो क्या हम लोगों का ट्रेडिंग प्लान होने वाला है। यहाँ पे भी आपको चार्ट में एक अच्छा ब्रेकआउट आया है, तो हम लोग उन सभी चीज़ों को एक एक करके ध्यान से देखेंगे। तो आप लोग भी जो है वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, जिससे आपको भी सारी चीज़ों की जानकारी हो जाए, आपको भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और जो है साथ ही साथ आपको लेवल्स भी मिल जाएंगे जो इस स्टॉक को जो है कैसे आप ट्रेड कर सकते हैं। तो चलिए अब जो है एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो 2900 के लेवल के ऊपर जो है स्टॉक यहाँ पे आपको इस लेवल को फरवरी के बाद फर्स्ट टाइम क्रॉस किया है। क्रॉस तो इससे पहले भी किया है, यहाँ पे आपको काफ़ी दिनों से मल्टीपल अटेम्प्ट्स कर रहे थे क्रॉस करने के, बट यहाँ पे अभी कभी भी क्लोजिंग जो है आपको 2900 के ऊपर नहीं हुआ है। फर्स्ट टाइम आपको फरवरी में इस लेवल को टच किया था, उसके बाद जो है स्टॉक में आपको एक अच्छा गिरावट देखने को मिला। और यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखिएगा तो कुछ आपको जो है एक कप एंड हैंडल टाइप का पैटर्न का फॉर्मेशन जो है जरूर यहाँ पे दिख रहा है। तो इसलिए एक इंपॉर्टेंट ये लेवल हो जाता है जो ऑलरेडी आपको two to three time tested है। इस लेवल के ऊपर कई दिनों से आपको लास्ट के ten to twelve trading session से स्टॉक जो है मल्टीपल अटेम्प्ट्स ले रहे थे इसके ऊपर क्लोजिंग देने का, बट यहाँ पे आप देखिए कहीं पे भी क्लोजिंग नहीं हो पा रहा था। स्टॉक ऊपर जरूर जा रहा था बट क्लोजिंग जो है यहाँ पे भी आपको एक निगेटिव साइन के साथ ही क्लोजिंग हुआ था, बट उसके बाद फिर आप देखिए स्टॉक जो है नीचे आ गया। आज जो है स्टॉक में आपको 3% से ज़्यादा का यहाँ पे भी तेजी था और एक जो है अच्छा तेजी आज इस स्टॉक में बना हुआ था। और ये जो है क्लियर आपको टू नाइन, ट्वेंटी नाइन हंड्रेड के ऊपर एक अच्छा ब्रेकआउट दिया है। लास्ट के प्रीवियस के ऑलमोस्ट आपको जो है ten to twelve trading session के ऊपर का जो है आपको क्लोजिंग दिया है। तो कहीं ना कहीं इस स्टॉक में जो है एक अच्छा ब्रेकआउट आपको डेली चार्ट पे दिख रहा है। तो यहाँ पे जो है हम लोग डेली चार्ट में भी ट्रेड कर सकते हैं, लेकिन डेली चार्ट में जो लोग भी ट्रेड करेंगे उनका स्टॉप लॉस थोड़ा बड़ा होने वाला है। उनका स्टॉप लॉस जो है 2800 के नीचे रहेगा। ये जो रिसेंट का आपको स्विंग है 2800 का, इसके नीचे का स्टॉप लॉस रहेगा। तो ऑलमोस्ट 200 पॉइंट का स्टॉप लॉस है। टारगेट भी जो है आपका three five double zero, three six double zero तक का जो है आपको इजीली यहाँ पे एक अच्छा टारगेट देखने को मिल सकता है। इसलिए डेली चार्ट में जो लोग भी ट्रेड करेंगे तो वो लोग बड़े टारगेट के लिए जो है आपको देखते हैं और वहाँ पे स्टॉप लॉस भी आपको बड़ा ही रखना पड़ता है। अब जो है हम लोग इसको शॉर्टर टाइम फ्रेम में भी ट्रेड कर सकते हैं। तो हम लोग जो उसको 15 मिनट में टाइम फ्रेम में देखते हैं जो यहाँ पे क्या आपको हो रहा है। 15 मिनट के टाइम फ्रेम में अगर आप यहाँ पे देखिएगा तो स्मॉलर टाइम फ्रेम का मूविंग एवरेज जो है आपको लार्जर मूविंग एवरेज को क्रॉस कर चुका है, तो एक आपको गोल्डन क्रॉस ओवर यहाँ पे दिख रहा है। स्टॉक में जो है आज आपको एक अच्छा रैली दिख गया है। उसके बाद एक रिट्रेसमेंट मूव आपको यहाँ पे देखने को मिल सकता है। ज़्यादा बड़ा रिट्रेसमेंट मूव नहीं होगा, two nine five zero, two nine, इस लेवल तक, 2950 तक मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, उससे ज़्यादा बड़ा नहीं होगा। इस रेंज तक आपको एक रिट्रेसमेंट मूव होना चाहिए 2950, 2960। और यहाँ पे अगर आपको स्टॉक में एक अच्छा अप ट्रेंड दिखता है, इस प्राइस पे अगर आपको स्टॉक में एक बुलिशनेस दिखता है या फिर आपको प्राइस रिट्रेस बैक करने के बाद थोड़ा सा कंसोलिडेशन के बाद अगर एक ब्रेकआउट होता है तो फिर यहाँ पे जो है आप ट्रेड करने के लिए देख सकते हैं। आपका स्टॉप लॉस जो है वो आपको 2900 का होने वाला है। उसके बाद हम लोग इसको रिवाइज भी कर लेंगे। एक बार अगर स्टॉक जो है हम लोगों के डायरेक्शन में चलना स्टार्ट हो जाएगा तो फिर उसको जो है हम लोग स्टॉक को रिवाइज कर लेंगे और मैं आपको TELEGRAM ग्रुप में अपडेट कर दूंगा रिवाइज स्टॉप लॉस। लेकिन फर्स्ट टाइम जब हम लोग एंट्री लेंगे तो यहाँ पे अगर हम लोगों को एंट्री मिलता है तो 2900 का स्टॉप लॉस जो है एक बेटर स्टॉप लॉस होगा, जो कि इस स्टॉक के लिए आपको ऑलमोस्ट 2% का स्टॉप लॉस है। टारगेट जो है हम लोगों का 4% टू 5% जो है पहला टारगेट होगा और उसके बाद जो है आगे के लिए भी हम लोग ट्रेल कर सकते हैं, लेकिन पहला टारगेट जो है हम लोगों का 5% होगा, जो कि ऑलमोस्ट आपको 150 पॉइंट के आसपास का टारगेट होगा। तो इसलिए जो है एक छोटे स्टॉप लॉस के साथ बड़ा टारगेट हम लोग को इस स्टॉक में भी देखने को मिल सकता है। डेली चार्ट में बुलिश है, 15 मिनट के टाइम फ्रेम में भी आपको बुलिश साइन दिख रहा है, तो ये आपको जो है हायर टाइम फ्रेम के आपको रिलेटिव ही है, तो इसलिए जो है यहाँ पे एक अच्छा तेजी आपको आने वाले सप्ताह में दिख सकता है। तो इसलिए लोग इस स्टॉक को भी वॉच लिस्ट में रख सकते हैं और अगर एक बेटर प्राइस मिलता है तो वहाँ पे जो है आप लोग इंटर कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। लेवल्स आप लोगों ने नोट डाउन कर लिए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।